गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? मैं मोइन पठान एक बार फिर से आ गया हूँ आप सबके सामने लेकर आज की ताज़ा खबर। तो आज की ताज़ा खबर क्या है देखने के लिए आप सबको ऑनलाइन आना पड़ेगा। और आज हम लोग बहुत सारी चीज़ें करने वाले हैं। और एक और प्रॉब्लम आप लोगों की मैंने आज सॉल्व कर दी है, और वो प्रॉब्लम ये थी कि सर क्या कंटेंट हिंदी में नहीं आएगा? तो जब तक मोइन भाई है ना तब तक कंटेंट इंग्लिश में भी आएगा, हिंदी में भी आएगा, और अगर तुम लोग डिमांड कर दोगे तो ग्रीक में भी लेकर आऊँगा, ठीक है। चलिए, तो मेरे पास बहुत सारे गुड मॉर्निंग के मैसेज आने लग गए हैं। अरे ये कौन है भाई? दादाजी, दादाजी भी आ रहे हैं। अरे दादाजी इस उम्र में रेस्ट कर लीजिए वरना रेस्ट इन पीस हो जाएंगे, ठीक है। नमन भारद्वाज वगैरह वगैरह सब लोग कह रहे हैं, गौरव, खुशी, सब लोग कह रहे हैं good morning sir, good morning, good morning, good morning, सबको गुड मॉर्निंग, सबको सलाम, नमस्ते, सत श्री अकाल, केम छो, मजामा, कैसन बा, सब कुछ बढ़िया। चलो काय म्हणती पब्लिक। चलो सब लोग आ चुके हैं, सब लोग कह रहे हैं good morning sir, good, very very good morning. आज हम लोग करने वाले हैं बहुत सारी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट न्यूज़, और हम लोग स्टार्ट करेंगे आज एक बहुत ही खतरनाक न्यूज़ से जो कि पेपर में आने के जिसके चांसेस बहुत ज़्यादा है। तो देखते हैं कौन सी न्यूज़ है ऐसी सबसे पहली। और, अ, प्रणाम सर, प्रणाम आशीष, क्या हाल है तुम्हारे? अ, सर बीएचयू में क्लास ट्वेल्थ मार्क्स 50% आना चाहिए, मैथ्स केमिस्ट्री फिजिक्स तीनों ऐड करके सर प्लीज़ रिप्लाई कर, क्या पर सब्जेक्ट है। देखो हर यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने की एक ही चीज़ होती है, 55% आपके एग्रीगेट मार्क्स होने चाहिए, है ना। तो अगर 55% एग्रीगेट मार्क्स है तो किसी भी यूनिवर्सिटी में एडमिशन मिल जाता है, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं बिना वेस्ट करे टाइम हमारा आज का पहला करंट अफेयर, और देखते हैं हमारे पास आज क्या है सब पहला करंट अफेयर। उससे पहले मैं आप सबका फिर से स्वागत करता हूं CUET Adda247 पर, जो आपके लिए लेकर आता है बहुत सारी एजुकेशनल वीडियोस, बहुत सारे, अ, न्यूज़, बहुत सारी नोटिफिकेशंस, हर चीज़ की अपडेट आपको यहाँ पर मिल जाती है। तो चलिए आज करते हैं हम लोग शुरू और देखते हैं क्या है। अरे 55% ज़्यादा थोड़ी है नैन्सी, चलो देखते हैं, आइए। तो क्योंकि यूपी और बिहार के बच्चों के बहुत ज़्यादा मैसेज आ रहे थे कि सर हिंदी में भी कंटेंट लाइए, तो आज तुम्हारा भाई लेकर आया है कंटेंट हिंदी में भी। उससे पहले थोड़ा सा हम लोग देखेंगे <coughs> यहाँ पर कि क्या सिस्टम है। और जैसे कि हम लोगों को दिख रहा है कि फॉर्मर सुप्रीम कोर्ट जज अमंग 6 न्यू गवर्नर्स अपॉइंटेड, तो छह, छह नए गवर्नर्स जो है वो अपॉइंट हो चुके हैं, और इन छह नए गवर्नर्स में एक सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जज भी है। तो ये current affairs की न्यूज़ है और बहुत इंपॉर्टेंट है। और जैसे ये छह चेहरे हमें दिख रहे हैं यहाँ पर, यही बने हैं छह नए नए गवर्नर्स। तो कौन बंदा किस स्टेट का गवर्नर बना है वो सब लोग, वो सब कुछ हम लोग देखने वाले हैं। उससे पहले हम लोगों को ये पता होना चाहिए कि जो गवर्नर होता है, गवर्नर उसको अपॉइंट करता है कौन? गवर्नर को अपॉइंट करता है प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट। और एक और चीज इंपॉर्टेंट जो गवर्नर बनने के लिए इंपॉर्टेंट है वो ये है कि जो बंदा गवर्नर बनेगा उसका किसी भी पॉलिटिकल पार्टी से कोई लिंक नहीं होना चाहिए। 35 इयर्स ऑफ एज कम से कम उस बंदे की होनी चाहिए। तो अगर आप 35 इयर्स ऑफ एज के हो, इंडिया के सिटीज़न हो और आप किसी पॉलिटिकल पार्टी से नाता नहीं रखते हो, है ना, मतलब अगर पॉलिटिकल पार्टी से नाता रखते थे तो आपको उस पॉलिटिकल पार्टी को छोड़ना पड़ेगा, तब जाके आपको अपॉइंट किया जाएगा एज, एज अ गवर्नर। ठीक है, तो ये सारी की सारी चीज़ें आज हम लोग देखने वाले हैं। तो <coughs> आइए देखते हैं क्या बता रहा है ये। तो ये बता रहा है कि 6 न्यू गवर्नर्स अपॉइंटेड, 6 नए गवर्नर्स जो है उनको अपॉइंट किया गया है। और वो 6 नए गवर्नर्स कौन से कौन से हैं, तो ये कह रहा है फॉर्मर सुप्रीम कोर्ट जज, फॉर्मर सुप्रीम कोर्ट जज मतलब रिटायर हो चुके हैं, है ना। तो फॉर्मर सुप्रीम कोर्ट जज जिन, जिनका नाम है justice Abdul Nazeer, retired, appointed as governor of Andhra Pradesh. तो आंध्र प्रदेश के गवर्नर कौन बने हैं? आंध्र प्रदेश के गवर्नर बने हैं हमारे, अ, former chief justice, former supreme court के जज जिनका नाम है जस्टिस अब्दुल नज़ीर। और जब जस्टिस अब्दुल नज़ीर जाने जाते हैं दो इंपॉर्टेंट केसेस के लिए, और ये जो दो इंपॉर्टेंट केसेस है उसमें से एक केस है, एक केस है 2019 का बाबरी मस्जिद राम मंदिर वाला डिस्प्यूट। तो बाबरी मस्जिद राम मंदिर वाला जो डिस्प्यूट था उसमें भी कौन थे? ये बंदा था, ठीक है। और इनका नाम क्या है? अब्दुल नज़ीर। ये जस्टिस अब्दुल नज़ीर है, ये रिटायर्ड हो चुके हैं। तो इनको आंध्र प्रदेश का क्या बना दिया गया है? <coughs> इनको बना दिया गया है आंध्र प्रदेश का गवर्नर, ठीक है, इंपॉर्टेंट। तो ये किसमें थे? बाबरी मस्जिद राम मंदिर का वर्डिक्ट। और बाबरी मस्जिद में हम सबको पता है कि 5 जजेस की बेंच बैठी थी और पांचों ने यूनानिमसली बोल दिया था कि वहां पर जो है राम मंदिर बना दो और जो बाबरी मस्जिद है उसको अलग से जगह दे दो। तो 2.5 एकड़ की जगह जहां पर पहले बाबरी मस्जिद थी वहां पर राम मंदिर बना दिया गया, ब-, बनाने का काम चल रहा है। और रिवर के उस साइड में क्या कर रहा है, हाँ, बाबरी मस्जिद दोबारा से बन रही है और बाबरी मस्जिद जो है उसको 5 एकड़ की जगह, जगह दे दी गई है। तो 2019 के इस केस के लिए जाने जाते और 5-0 का ये वर्डिक्ट था, 5-0 का, है ना। 5 जने बैठे थे इस जज-, अ, जजमेंट में और पांचों के पांचों ने ये सेम जजमेंट दिया था, मतलब यूनानिमस जजमेंट दिया था, है ना। तो इसके लिए जाने जाते हैं कौन? अ, अब्दुल नज़ीर। और दूसरा, दूसरा केस जिन, जिस चीज़ के लिए जाने जाते हैं वो है डीमोनेटाइजेशन वाला। डीमोनेटाइजेशन, और डीमोनेटाइजेशन को हम लोग कहते हैं नोटबंदी, नोटबंदी। तो नोटबंदी जो है उस केस के लिए इनको जाना जाता है क्योंकि आ, इनके पास केस गया था एक, ये भी फाइव जजेस का बेंच था डीमोनेटाइजेशन वाला। तो जब नोटबंदी हुई थी तो 500 के और आ, 2000 के नोट जो है वो बंद हुए थे, और 500 के और 2000 के नोट, 500 रुपीज़ के नोट्स और 2000 रुपीज़ के जो नोट्स थे, क्या इनको बंद करवाना सही है या गलत है, इस चीज़ के बारे में भी क्वेश्चन पूछा गया था इनसे। तो यही वो बंदा है जिनका नाम है अब्दुल नज़ीर, जिन्होंने कहा था कि भाई पार्लियामेंट ने जो डिसीजन ले लिया वो बिल्कुल सही होगा। समझ में आ रहा है नहीं आ रहा? कोई दिक्कत है किसी को? <coughs> ठीक है, तो इनको बना दिया गया है क्या, इनको बना दिया गया है, ये रिटायर हो चुके हैं और इसी साल जनवरी में रिटायर हुए हैं। इंपॉर्टेंट चीज़ ये है। तो इसी साल जनवरी में रिटायर्ड हुए हैं कौन? अब्दुल नज़ीर जी। और अब्दुल नज़ीर जी को बना दिया गया है क्या, गवर्नर ऑफ आंध्र प्रदेश। ठीक है, हाँ हजार के, सॉरी बिल्कुल हजार के, हजार के और पाँच सौ रुपीज़ के नोट है ना। ठीक है, अब दो हज़ार रुपये के नोट को भी बैन करने की बात कर रहे हैं क्योंकि बहुत बड़ी वैल्यूएशन वाली नोट है। तो अभी फिलहाल के लिए याद रखो पाँच सौ और हज़ार रुपये के नोट जो है। अच्छा, और ये वाला केस कब का है, डीमोनेटाइजेशन वाला? डीमोनेटाइजेशन वाला केस 2016 का है, 2016। और जैसे कि हम लोगों को पता है कि जो डीमोनेटाइजेशन हुआ था वो एट्थ नवंबर 2016 को हुआ था, एट नवंबर 2016। तो एट नवंबर 2016 के बाद जैसे ही नोटबंदी हो गई थी वैसे इनके पास केस चला गया था और उसके जजमेंट में इन्होंने कहा था कि नोटबंदी <coughs> का जो भी डिसीजन पार्लियामेंट ने ले लिया है वो पार्लियामेंट का अधिकार है, पार्लियामेंट ले सकती है। ठीक है, तो former supreme court जज justice Abdul Nazeer has been appointed as the governor of Andhra Pradesh. और देखते हैं और कौन से कौन से कौन से लोग हैं। तो वो दूसरा कह रहा है Gulab Chand Kataria, Gulab Chand Kataria has been appointed as the governor of Assam. अब ये गुलाब चंद कटारिया कौन है, तो गुलाब चंद कटारिया के बारे में सुन लीजिए। गुलाब चंद कटारिया अभी एक एमएलए है, मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली है, या आ, क्या कह सकते हैं हम उनको, विधायक है, विधायक है ना, देखा ना चाचा विधायक है हमारे, ठीक है, यूपी में हर दूसरा बंदा बोलता है। ठीक है, तो ये क्या बोल रहा है, Gulab Chand Kataria has been appointed as the governor of Assam. और ये एमएलए है कहाँ के, राजस्थान के, राजस्थान के एमएलए है, राजस्थान के एमएलए है बीजेपी से। कहाँ से, बीजेपी से। और राजस्थान की विधानसभा में ये लीडर ऑफ अपोजिशन भी है, लीडर ऑफ अपोजिशन भी है। ठीक है, क्योंकि हम लोगों को पता है कि राजस्थान में सरकार किसकी है, राजस्थान में सरकार है अशोक गहलोत की, मतलब कांग्रेस की सरकार है। और उनके अपोजिट में लीडर ऑफ अपोजिशन कौन है, लीडर ऑफ अपोजिशन है ये बंदा जिसका नाम है गुलाब चंद कटारिया। तो गुलाब चंद कटारिया को बना दिया गया है गवर्नर ऑफ आसाम। तो दो चीजें हम लोगों ने देख ली, गवर्नर ऑफ आंध्र प्रदेश बना दिया गया है अब्दुल नजीर को और गवर्नर ऑफ आसाम बना दिया गया है गुलाब चंद कटारिया को। यहां तक कोई दिक्कत है किसी को तो जल्दी से बताएं।
हरेंद्र कुमार सिंह कह रहे सर पापा विधायक है हमारे। अरे कॉन्ग्रेचुलेशंस अगर तुम्हारे पापा विधायक है, ठीक है, तुम भी पढ़ाई लिखाई करो, आई ए वाई एस बनो, लेकिन नहीं चनू ने काट रहे तुम्हारे हैं। चलो इधर देखो, पढ़ाई कर लो, पापा पापा है, तुम क्या हो, है ना। चलो देखो इधर देखो, आगे देखो क्या बोल रहा है। तीसरा, यहां तक I hope कि समझ में आ गया होगा। तीसरा देखो क्या है, तीसरा है लेफ्टिनेंट जनरल कैवल्य त्रिविक्रम परनायक। अब देखो ये हमारे लेफ्टिनेंट जनरल है, ये लेफ्टिनेंट जनरल है, ठीक है। तो ये लेफ्टिनेंट जनरल कैवल्य त्रिविक्रम परनायक जी जो है, इनको he has been appointed as the governor of Assam. इनको आसाम का, अरे दो आसाम के हो गए क्या, गड़बड़ हो गई, गड़बड़ हो गई कुछ। अच्छा ये अरुणाचल प्रदेश के हैं, ठीक है, इनको अरुणाचल प्रदेश का बनाया गया, अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, ठीक है। तो लेफ्टिनेंट जनरल कैवल्य त्रिविक्रम परनायक को बना दिया गया है अरुणाचल प्रदेश का क्या, गवर्नर। अब ये लेफ्टिनेंट जनरल कैवल्य त्रिविक्रम परनायक कौन है, इनके बारे में भी देखते हैं। इनके बारे में ये देखो, ये है जनरल लेफ्टिनेंट जनरल परनायक, ठीक है। तो ये जो है ये इंडिया की नॉर्दर्न कमांड कमांड के कमांडर भी थे, ठीक है, ये भी रिटायर्ड हो चुके हैं और इसी वजह से इनको बना दिया गया है अब क्या, गवर्नर ऑफ अरुणाचल प्रदेश, ठीक है। अब बाकी जितने भी हमारे पास बचेंगे, बाकी जितने भी बचेंगे हमारे पास, जैसे कि बाकी के हम लोगों ने तीन डिस्कस कर लिए, तीन और करने हम लोगों को। चौथा बंदा है हमारे पास लक्ष्मण प्रसाद आचार्य, लक्ष्मण प्रसाद आचार्य, और लक्ष्मण प्रसाद आचार्य जी को अपॉइंट किया है as governor of Sikkim. Sikkim का गवर्नर बना दिया है लक्ष्मण प्रसाद आचार्य जी को। आगे हम लोग देखते हैं कि सीपी राधाकृष्णन, सीपी राधाकृष्णन इनको अपॉइंट किया है as governor of Jharkhand, Jharkhand का गवर्नर। और शिव प्रताप शुक्ला, शिव प्रताप शुक्ला इनको अपॉइंट किया है as the governor of Himachal Pradesh, Himachal Pradesh का गवर्नर बना दिया गया है इनको, ठीक है। तो ये सारी की सारी न्यूज़ हम लोगों ने देख ली क्या क्या हुआ है सुप्रीम कोर्ट के। अच्छा, मैंने आते ही तुम लोगों को एक बात बोली थी कि आ, कोई भी बंदा अगर उसको गवर्नर बन, बनना है तो 35 इयर्स की एज कंप्लीट हो जानी चाहिए, किसी भी पॉलिटिकल पार्टी से कोई लेना देना नहीं होना चाहिए। और तीसरी चीज़ मैंने आप लोगों को बताई कि इंडिया का सिटीजन होना चाहिए। अब इंपॉर्टेंट चीज़ देखो, ये जितने ये लक्ष्मण प्रसाद आचार्य जी है, सीपी राधाकृष्णन है और शिव प्रताप शुक्ला है, उस उनके साथ साथ गुलाब चंद कटारिया है, ये सारे के सारे बीजेपी को बिलोंग करते हैं, ठीक है। लेकिन क्योंकि इनका अपॉइंटमेंट हो गया है एज अ जज, तो इस वजह से इन सब लोगों ने क्या कर दिया है, अपनी पॉलिटिकल पार्टी छोड़ दी है, ठीक है। तो पॉलिटिकल पार्टी तो छोड़नी पड़ेगी ना, बिना पॉलिटिकल पार्टी छोड़े तुम गवर्नर की सीट अप, अपना ही नहीं सकते। समझ में आ रहा है नहीं आ रहा? दूसरी चीज, गवर्नर को अपॉइंट अपॉइंट कौन करता है, तो गवर्नर को अपॉइंट करता है कौन, प्रेसिडेंट।
तो president of India appoints, appoints whom, the governors, ठीक है। तो अगर गवर्नर हो या ल्यूटेनेंट गवर्नर्स हो या लेफ्टिनेंट गवर्नर्स हो, अब देखो गवर्नर और ल्यूटेनेंट गवर्नर में डिफरेंस भी समझ लो। गवर्नर कौन होता है? गवर्नर वो बंदा होता है जो स्टेट में, स्टेट में प्रेसिडेंट के लिए बैठेगा, है ना। मतलब ये सारे के सारे लोग किसी ना किसी स्टेट में बैठ रहे हैं, लेकिन यूनियन टेरिटरी जो है, यूनियन टेरिटरी वो डायरेक्टली कंट्रोल करता है प्रेसिडेंट। समझ में आ रहा है नहीं आ रहा? जो यूनियन टेरिटरी होती है, जैसे दिल्ली हो गया, पौंडीचेरी हो गया, जम्मू कश्मीर हो गया, लद्दाख हो गया, है ना, दमन एंड दीव हो गया, दादरा एंड नागर हवेली हो गया, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स हो गए, लक्षद्वीप हो गए, यहाँ पर ये जो यूनियन टेरिटरीज होती है ये डायरेक्टली कंट्रोल में होती है किसके? डायरेक्टली कंट्रोल में होती है प्रेसिडेंट के। लेकिन प्रेसिडेंट एक टाइम पे पीरियड में हर जगह बैठ नहीं सकता, तो प्रेसिडेंट के लिए कौन बैठता है वहां पर? ल्यूटिनेंट गवर्नर्स, एलटी, एलटी बैठता है, LT, LT, lieutenant governors, lieutenant governors बैठते हैं। और ये जो लेफ्टिनेंट गवर्नर्स होते हैं उनका भी सेम ही चीज़ है, 35 इयर्स ऑफ एज हो जानी चाहिए, है ना, इंडिया का सिटीजन होना चाहिए, न्यूट्रल बंदा होना चाहिए, किसी पॉलिटिकल पार्टी का ना हो। तो ये सारी की सारी चीज़ उनकी भी एज इट इज सेम है। समझ में आ रहा है नहीं आ रहा? ठीक है, तो लेफ्टिनेंट गवर्नर <coughs> और गवर्नर हम लोगों ने दोनों चीज़ें देख ली। हाँ, एल टी बता दिया मैंने आप लोगों को, है ना, एल टी, एल टी कहते हैं इनको, एल जी कहते हैं इनको, एल जी। एल टी का मतलब होता है ल्यूटेनेंट या लेफ्टिनेंट, ठीक है। चलो, तो ये सारे के सारे लोग जो है ये अपॉइंट हो चुके हैं एज सिक्स गवर्नर्स, और पेपर में आने के चांसेस हाई है। हो सकता है, देखो इन दोनों के बारे में पूछा, पूछा जा सकता है डायरेक्टली, है ना, कि भाई अब्दुल नजीर कहाँ के, कहाँ के बने, है ना, लेफ्टिनेंट जनरल परनायक कहाँ के बने। तो इन दोनों के बारे में हो सकता है कि डायरेक्टली पूछा जाए, लेकिन हो सकता है कि ये सारे के सारे लोगों का नाम आपके पास मैच द कॉलम से मिल जाए आपको, ठीक है। तो इसको कर लेना अच्छे से, इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। और इसमें कोई डाउट है तो मुझे, मुझे बताओ, और अगर डाउट नहीं है तो जल्दी जल्दी से मुझे दिखाओ अपना प्यारा सा अंगूठा, ताकि हम लोग बढ़ सके थोड़ा सा आगे। और अगर समझ में नहीं आया, कोई डाउट है तो जल्दी से मुझसे पूछो। हाँ, प्रेसिडेंट के left and right hands are governors, हाँ बिल्कुल कह सकते हैं, ठीक है। समझ में आ गया, समझ में आ गया, ओके ओके ओके। सारे के सारे लोगों के आ रहे हैं मेरे पास प्यारे प्यारे से, किसी के गोल्डन, किसी के सफेद, किसी के का, काले भी भेज दो भाई, क्या हो गया, प्यारा सा अंगूठा, yes no doubt, okay done, बहुत बढ़िया। तो फिर आज करते हैं हम लोग आगे, क्योंकि अगला है हमारे पास एक क्वेश्चन, देखते हैं उस क्वेश्चन को क्या आप लोग सॉल्व कर पाएंगे। देखिए ये इस तरीके के क्वेश्चन कुछ है आप हमारे सामने। और जो लोग कह रहे थे कि सर क्या हिंदी में कंटेंट नहीं आएगा, बिल्कुल आएगा। जब तक मोइन भाई है तब तक हिंदी में भी कंटेंट आएगा। और अगर तुम लोग बोलोगे कल से कन्नड़ा में भी ले आता हूँ, ठीक है, बहुत मेहनत लगती है इसमें। World cancer day is observed in which month every year? कौन से मंथ में, कौन से मंथ में वर्ल्ड कैंसर डे को ऑब्जर्व करा जाता है हर साल? तो जल्दी जल्दी से मुझे बताइए फटाफट फटाफट। तो आंसर आने शुरू हो गए और आंसर आने स्टार्ट हो गए कि sir February, B B B B B sir, क्योंकि ये करंट अफेयर जो आप करा रहे हो ये फेब्रुआरी के है, तो हंड्रेड परसेंट इसका आंसर फेब्रुआरी होना चाहिए, ऐसा सबको लग रहा है। लेकिन क्या इसमें कोई ट्रिक है? जल्दी से जल्दी रिप्लाई दो मुझे और बताओ कि क्या फेब्रुआरी ही आंसर है। और गौरव ने तो इतने बड़े बड़े बी भेजे हैं कि क्या ही बताए। चलो चलो चलो, शाबाश, बिल्कुल। और पहली बार 400-500 सदियों में ऐसा हुआ है कि आप सब लोगों ने बिल्कुल सही आंसर दिया है, वो भी इसलिए क्योंकि फरवरी का महीना चल रहा है। तो आंसर इसका बिल्कुल राइट है। और आंसर इसका है क्या? इसका आंसर है फेब्रुअरी, फेब्रुअरी है, फेब्रुअरी, ठीक है। तो फेब्रुअरी में <coughs> क्या स्टार्ट हो गया है? अरे क्या हो गया भैया, क्या हो गया? हाँ, तो फेब्रुअरी, फेब्रुअरी में मनाया जाता है हर साल वर्ल्ड कैंसर डे। तो आइए देखते हैं वर्ल्ड कैंसर डे के बारे में। बिल्कुल सबके आंसर बिल्कुल राइट है। आइए वर्ल्ड कैंसर डे के बारे में थोड़ी थोड़ी चीज़ें हम लोग फटाफट से देख लेते हैं। तो देखो ये वर्ल्ड कैंसर डे है, कुछ इस तरीके से मनाया जाता है ना। ये डॉक्टर दिखाया गया है, ठीक है, और या पेशेंट दिखाया गया और उसके साथ एक बंदा जो है वो गले मिल रहा है। तो कैंसर बहुत खतरनाक बीमारी है और बहुत सारे लोगों की जान हर साल इंडिया में और इंडिया से बाहर जाती है। तो वर्ल्ड कैंसर डे हर साल मनाया जाता है फोर्थ ऑफ फरवरी, और कब से मनाया जा रहा है? 1933 से मनाया जा रहा है। तो आइए देखते हैं थोड़ी सी न्यूज़ इसके बारे में। पीडीएफ कहाँ मिलेगा? पीडीएफ अपलोड हो जाएगा आपका ऐप पर, तो ऐप पर जाइए, पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिए, ज़्यादा टेंशन मत लीजिए, जल्दी आओ। क्या बोल रहा है ये? February is cancer month for singles. अरे सिंगल जितना ज़्यादा मज़ा ना कोई नहीं करता है, समझ में आ रहा है नहीं आ रहा? पैदा भी तो अकेले हुए थे, मरोगे भी तो अकेले, है ना। चलो आगे देखो, it is celebrated on fourth February. अरे इसकी तो देखो क्या बोल रहा है, it is celebrated on fourth February every year. हर साल चार फरवरी को मनाया जाता है। क्या? हर साल चार फरवरी को मनाया जाता है world cancer day. World cancer day हर साल फोर्थ फरवरी को मनाया जाता है world cancer day, to unite the world and fight against the cancer, ताकि लोग यूनाइट हो सके और, और कैंसर के अगेंस्ट में फाइट कर सके। देखो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है अवेयरनेस जगाना, लोगों को बताना कि भैया ये है क्या, है ना, लोगों को बताना कि भाई इससे कितने लोग मर रहे हैं, ठीक है। और अगर किसी को लगता है कि सर ऐसा ऐसा सिस्टम है, क्या कि किसी को भी लगता है कि किसी तरीके की प्रॉब्लम वगैरह हो रही है उसको उसकी लाइफ में, तो वो पहले से जाकर क्या करवा ले, अपना चेकअप वगैरह करवाता रहे, ठीक है। तो अगर कैंसर जो है फर्स्ट स्टेज सेकंड स्टेज में पता चल जाता है तो इट इज़ क्यूरेबल, ठीक है। तो क्या, <coughs> क्या कहते हैं, आ, क्यूरेबल हो सकता है ये कैंसर, ठीक है। तो इसी वजह से ये कह रहा है कि फोर्थ फरवरी को हर साल जो है क्या मनाया जाता है, वर्ल्ड कैंसर डे मनाया जाता है और अवेयरनेस के लिए मनाया जाता है। ये क्या आगे क्या बोल रहा है, first time it was observed in Geneva, और सबसे पहली बार इसको मनाया गया था जेनेवा में, सबसे पहली बार मनाया गया था जेनेवा में, स्विट्जरलैंड में इन 1933, ठीक है। तो जेनेवा में स्विट्जरलैंड में 1933 में इसको सबसे पहली बार मनाया गया था। नेक्स्ट चीज, cancer is a second leading cause of death across the world and 70% of cancer deaths occur in low to middle income countries, ठीक है। तो ये क्या बोल रहा है, second leading cause of death है कैंसर, है ना। तो कैंसर की वजह से बहुत सारे लोग मर जाते हैं, बहुत सारे लोग मर जाते हैं, second leading cause of death है across the world and 70% of cancer deaths occur in low to middle income countries. तो low to middle income countries जितनी भी है, है ना, जिनके पास इकोनो मतलब डेवलपिंग कंट्रीज, पुअर कंट्रीज और डेवलपिंग कंट्रीज जितने भी है, उन सब में कैंसर वाले लोग जो है वो बहुत ज़्यादा है और 70% लोग जितने भी पेशेंट्स हैं वो कैंसर से उनकी डेथ हो जाती है। नेक्स्ट चीज क्या बोलता है, world cancer day is an initiative of the Union for the International Cancer Control UICC। तो ये किसका इनिशिएटिव है, ये कह रहा है, ये कह रहा है ये इनिशिएटिव है Union for International Cancer Control का, ठीक है। इसके साथ साथ इसकी हेल्प कौन करता है, इसकी हेल्प करता है यूनाइटेड नेशंस ये डे मनाने के लिए, ठीक है। तो यूनाइटेड नेशंस तो 1945 में मनाया, लेकिन 1945 से लगातार यूनाइटेड नेशंस क्या कर रहा है, इनके साथ कोरोबरेट कर रहा है या कोलैबोरेट कर रहा है, क्या करने के लिए, वर्ल्ड कैंसर डे मनाने के लिए। Plus important WHO World Health Organization भी क्या करता है, इनकी हेल्प करता है, ठीक है। और इस बार की थीम क्या है, इस बार की थीम क्या है, तो इस बार की थीम है close the care gap, close the care gap मतलब बाद में केयर लेने से पहले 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 जल्दी से केयर ले लो और इस गैप को कम कर दो ताकि कैंसर जो है वो क्यूरेबल रह सके, है ना। तो ये सारी की सारी चीज़ें। और एक और चीज़ सुन लेना कि ये वाली जो थीम है ये तीन साल के लिए है, है ना। 2022 में भी यही थीम थी हमारे पास, 2023 में भी यही थीम है और 2024 में भी यही थीम रहने वाली है। तो अगले साल ये वाला पढ़ने की जरूरत नहीं है, इस साल हम लोगों ने पढ़ लिया। समझ में आ रहा नहीं आ रहा? क्लोज द केयर गैप इसकी है क्या, इसकी है आ, थीम इंपॉर्टेंट, ठीक है। अच्छा, जिन लोगों को हिंदी में देखना है, आइए हिंदी में देख लो फटाफट फटाफट से, ठीक है। स्क्रीनशॉट लेना है, जल्दी जल्दी स्क्रीनशॉट ले लो, समझा मैंने सारा के सारा दिया है, ठीक है। तो विश्व कैंसर दिवस union for international cancer control UICC की एक पहल है। पहली बार इसे 1933 में जेनेवा स्विट्जरलैंड में मनाया गया था। कैंसर दुनिया भर में मौत का दूसरा प्रमुख कारण है और 70% कैंसर से होने वाली मौतें निम्न से मध्यम आय वाले देशों में होती है। ये दुनिया को एकजुट करने और कैंसर से लड़ने के लिए हर साल 4 फरवरी को मनाया जाता है और इसकी थीम है केयर गैप बंद करें, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए, समझ में आ गया है तो एक बार फटाफट से मुझे दिखाओ अपने प्यारे प्यारे से गंदे मतलब अच्छे अच्छे से अंगूठे, ताकि हम लोग बढ़ सके आगे। 14 फेब को बदनाम कर रखा। अच्छा 14 फेब से याद आया, अच्छा याद दिला दिया तुम लोगों ने कि कल 14 फेब है, है ना। और जैसे कि मुझे पता है कि आप सब लोग सिंगल सिंगल लौंडे हैं, लेकिन इंपॉर्टेंट न्यूज़ ये है कि वो काउ डे मनाने वाले थे ना हम लोग, ठीक है। तो वो जो एनिमल हस्बेंड्री ने वो अप्रूवल डाली थी कि काउ हग डे मनाया जाए, ठीक है। तो वो काउ हग डे जो है अब नहीं मनाएगा, क्योंकि इन लोगों ने इन, इन लोगों ने अपनी एप्लीकेशन वापस ले ली है, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने ये कहा कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में साइंटिफिक तरीके से आगे बढ़ने की बातें कह रही है, कह रहे हैं लोग, ठीक है, और तुम लोग काउ हग डे मना रहे हो, ठीक है। तो वो एप्लीकेशन वापस ले ली ले ली गई है। तो 14 फरवरी को कल सिर्फ और सिर्फ वैलेंटाइंस डे मनाया जाएगा, ठीक है, और और काउ हग डे नहीं मनाया जाएगा। हाँ, कैंसिल कर दिया है एग्जैक्टली, ठीक है। समझ में आ गया सबको? तुम लोगों ने अंगूठे दिखा दिए क्या मुझे? हाँ, पुलवामा अटैक भी हुआ था, बिल्कुल सही बात है। चलो, सूर्या कह रहा है सिंगल, इतना सिंगल हो गया है सूर्या। चलो अगली न्यूज देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे टेलीविजन स्क्रीन पर ये रहा। चलो, तो ये क्वेश्चन कुछ इस तरीके का है कि Manuela Roka Botey has been appointed as the first female prime minister of which country. Question देखो क्या है, मैनुएला रोका बोटी को किस देश की पहली महिला प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है? और ऑप्शन आप सब लोगों के सामने कुछ इस तरीके से है, ग्रीनलैंड, स्विट्जरलैंड, इक्वेटोरियल गिनी या क्यूबा। तो जल्दी जल्दी से मुझे आंसर दे दीजिए ताकि हम लोग थोड़ा सा फटाक से आगे बढ़े। तो ग्रीनलैंड है उसका आंसर है, स्विट्जरलैंड उसका आंसर है, या आंसर है इक्वेटोरियल गिना, या आंसर है क्यूबा। तो जल्दी से मुझे आंसर देके बताइए। तो आंसर आने स्टार्ट हो गए, बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि सी आंसर है, बहुत बी कह रहे हैं, क्यूबा आंसर आ रहा है, डी भी आंसर आ रहा है, अच्छा डी क्यूबा ही है, ओके। धीरज पांडे जी कह रहे हैं कि सर चार गर्लफ्रेंड है मेरी। अबे ओ पांडे जी इधर पढ़ाई कर ले। सी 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 बी सी, ये बी सी क्या कर रहे हो तुम लोग? डी, अच्छा वैशाली मैम का लोटा कह रहा है डी आंसर है, अच्छा।
जिस जिस लोटे ने आंसर डी दिया है <laughs> उन सबका आंसर गलत है, ठीक है, क्योंकि इसका आंसर, इसका सही आंसर जो है वो ग्रीनलैंड भी नहीं है, स्विट्जरलैंड भी नहीं है, और इसका सही आंसर है इक्वेटोरियल गिनी, इक्वेटोरियल गिनी। तो मैनुएला रोका बोटे को इक्वेटोरियल गिनी का बना दिया गया है, क्या? इक्वेटोरियल गिनी का बना दिया गया है फर्स्ट फीमेल प्राइम मिनिस्टर। तो आइए जानते हैं इसके बारे में जल्दी जल्दी से। तो हमारे पास न्यूज़ कुछ इस तरीके की है। ये है हमारी मैनुएला, है ना, मैनुएला, और मैनुएला बोटे, बोटे जी है ये, और इनके बारे में थोड़ी सी न्यूज़ देख लेते हैं कि क्या है और क्या ये हमें बताना चाह रही है। तो ये कह, ये कह रहा है कि she has became the first women prime minister. ये इंपॉर्टेंट हो जाता है भाई, फर्स्ट वुमेन प्राइम मिनिस्टर, है ना। तो फर्स्ट वुमेन प्राइम मिनिस्टर किसको बना दिया गया है? इक्वेटोरियल गिनी की, किसको? मैनुएला बोटे को, ठीक है, मैनुएला रोका बोटे को बना दिया गया है first women prime minister of Equatorial Guinea. एक और चीज इंपॉर्टेंट सुनिए, <clears throat> इंदिरा गांधी, इंदिरा गांधी इंडिया की फर्स्ट, फर्स्ट इंडिया की फर्स्ट फीमेल प्राइम मिनिस्टर थी, ठीक है। और इंपॉर्टेंट एक और, पाकिस्तान की बेनजीर भुट्टो, बेनजीर भुट्टो ये थी पाकिस्तान की फर्स्ट फीमेल प्राइम मिनिस्टर, ठीक है। तो इंदिरा गांधी और बेनजीर भुट्टो, ठीक है। इसके बाद हमारे पास फीमेल प्राइम मिनिस्टर दोनों भी कंट्रीज में नहीं आए हैं, ये भी याद रखना। हिंदी मीडियम लोगों को दोनों आएंगे, इंग्लिश लोगों को ओनली इंग्लिश आएगा। अरे अमीषा कोई बात नहीं, पढ़ लो पढ़ लो, है ना। हमें देखो, हमें हिंदी इंग्लिश नहीं करना है, हमें बस ये है कि क्वेश्चन बता दो, आंसर पूछ लो, बस क्या है, हमें हमें आंसर राइट देना है, ठीक है। लड़ाई इसमें हिंदी इंग्लिश में क्या लड़ाई करनी है। She became the first women prime minister of Equatorial Guinea, important. दूसरा टियोडोरो ओबियांग, टियोडोरो ओबियांग जो है इज द प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट है इक्वेटोरियल गिनी का, ठीक है। तो इक्वेटोरियल गिनी का प्रेसिडेंट कौन है? टियोडोरो ओबियांग है। She has become the first women prime minister, हम लोगों ने देख लिया। Earlier she served as an education minister. <clears throat> तो प्राइम मिनिस्टर बनने से पहले, पहले से ये क्या थी? प्राइम मिनिस्टर बनने से पहले से ये पॉलिटिक्स में है, और 2020 में वैसे ये पॉलिटिक्स में आ गई है, लेकिन 2023 में ये बन गई है first women prime minister of Equatorial Guinea. और इससे पहले एजुकेशन मिनिस्टर की तरह सर्व करती थी। She replaced, she replaced former prime minister Francisco Pascual Obama Osse, ठीक है। तो इन्होंने रिप्लेस किसको किया? इन्होंने रिप्लेस किया prime minister Francisco Pascual Obama Osse को, है ना। बहुत ही छोटा नाम है, ठीक है। तो इनको शॉर्ट फॉर्म भी नहीं, नहीं देते होंगे, और ओबामा बोल देंगे तो गलत हो जाएगा, और बराक ओबामा समझ जाते हैं सब लोग। तो ये सारी की सारी न्यूज़ है किसके बारे में? आ, इनके बारे में, बोटे, बोटे जी के बारे में। हिंदी में भी देख लो। वह इक्वेटोरियल गिनी की पहली महिला पीएम बन गई है। तियोदोरो ओबियांग इक्वेटोरियल गिनी के राष्ट्रपति है। इससे पहले उन्होंने शिक्षा मंत्री के रूप में कार्य किया। वह पूर्व पीएम फ्रांसिस्को पास्कल ओबामा असू की जगह लेंगी, ठीक है। यहां तक अगर आ गया है तुम लोगों को समझ, तो जल्दी से जल्दी मुझे दिखाइए अपना क्या अंगूठा, ताकि हम लोग आगे बढ़े। भाई लोग बोर्ड preparation कैसी चल रही है? अरे तू अपनी preparation कर ले हरिंदर, अपना गर्लफ्रेंड देगा तो फोन पे स्कैनर भेज भाई। अरे क्या ये बताओ, कर लिया क्या तुम लोगों ने? चलो गौरव का आ गया है, सूर्या आ गया है, Anshil Tyagi, Ayush Kashyap, okay, Manisha Rajput, okay okay okay, बहुत सारे लोगों के आए हैं और सबके सबके खुशी लाइफस्टाइल, एक्सबॉक्स, मनीषा राजपूत, अमीषा कुमारी, थोड़ा थोड़ा सा, क्या थोड़ा थोड़ा सा, अच्छा इसमें कोई डाउट नहीं है। तो लग रहा है जिस तरीके से आप लोग, उमर क्या भी आ गया है, रुकैया बानो का भी आया है, आदित्य का भी आया है, सत्यम कश्यप, हनी परिहार, सबके प्यारे प्यारे से बिना धुले हुए हाथ मुझे दिख रहे हैं। <laughs> चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके टेलीविजन स्क्रीन पर देखिए क्या है, ये रहा। Which state has initiated strict action on child marriage and arrested about 2500 people. देखो चाइल्ड मैरिज जो है उसके ऊपर हमारे पास बहुत सारे लॉज वगैरह भी है, लेकिन चाइल्ड मैरिज जो है इंडिया में आज भी हो रहा है। चाइल्ड मैरिज का मतलब क्या होता है? चाइल्ड मैरिज का मतलब 18 साल से कम उम्र की जो भी लड़की है उसके साथ शादी करना, है ना। 18 ईयर से कम ईयर्स की लड़की जो है उसके साथ शादी कर, करने वालों को क्या बोला जाता है कि माइनर लड़की से शादी करने वाले, है ना। तो ऐसा कौन सा स्टेट है जो बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट एक्शन ले रहा है, किसके अगेंस्ट में? ऐसे बंदों के अगेंस्ट में जो कि क्या कर रहे हैं, जो कि प्यार के नाम पर या फिर जो कि शादियां कर रहे हैं 18 ईयर से कम लड़कियों से, माइनर लड़कियों से, जो कि ना तो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन अलाउ करता है और ना ही हमारी आईपीसी या फिर हमारा कानून अलाउ करता है। तो क्वेश्चन हिंदी में भी देख लेते हैं, किस राज्य ने बाल विवाह पर सख्त कार्रवाई शुरू की है और लगभग ढाई हजार लोगों को गिरफ्तार किया है? तो ऑप्शन हमारे पास है आसाम, अरुणाचल प्रदेश, वेस्ट बंगाल या तेलंगाना। तो जल्दी जल्दी से आसान दीजिए, आंसर दीजिए मुझे। तो आंसर आ रहे हैं क्या? आसाम, आसाम, आसाम। सबसे पहले हम आंसर दिए सर, अच्छा कॉन्ग्रेचुलेशंस खुशी आपको आंसर देने के लिए। आसाम, ठीक है ठीक है, पढ़ लिया। पलक ए ए ए ए, अरे कोई बी सी डी भी दे दो भैया, सारे ए आंसर दोगे, सबको आता है। ओके ओके ओके, अरे यहाँ तो सबको आ रहा है भाई। चलो तो सबके सबको आन, सबका आंसर जो है वो बिल्कुल राइट है और इसका आंसर बिल्कुल 100% आसाम है। ठीक है, अब तुम लोगों को ये तो पता होगा कि ऐसा किया जा रहा है आसाम में, लेकिन इसकी इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है वो यहाँ पर देखिए। जो भी बंदा, जो भी बंदा 14 ईयर से कम की लड़की के साथ शादी करेगा, 14 साल से कम की, देखो बाल विवाह यही तो होता है, ठीक है, लड़की बड़ी हुई नहीं शादी करवा दी, है ना, लड़की खुद की ग्रोथ हो चल रही है उसमें उसका बच्चा हो गया, ठीक है, 12 साल में 13 साल में शादी होगी। तो अगर कोई बंदा 14 ईयर्स से कम एज की लड़की से शादी करता है तो उस पर लगेगा पॉक्सो एक्ट। कौन सा एक्ट लगेगा? पॉक्सो, पॉक्सो एक्ट लगेगा। और ये पॉक्सो एक्ट कब का है? 2012 का पॉक्सो एक्ट। और पॉक्सो एक्ट स्टार्ट कब किया था? पॉक्सो एक्ट स्टार्ट किया गया था जो दिल्ली का निर्भया केस हुआ था, है ना, जिसका जजमेंट रिसेंटली आया था। तो पॉक्सो एक्ट के बाद स्टार्ट किया गया, पॉक्सो एक्ट जो है निर्भया केस के बाद स्टार्ट किया गया था। तो पॉक्सो एक्ट 2012 का एक्ट है। तो ये क्या कह रहा है? Those who marry girls below the age of 14 will be tried under the Protection of Children from Sexual Offences Act 2012। तो 14 साल से कम उम्र की लड़की से अगर शादी कर ली तो पॉक्सो एक्ट लग जाएगा। और याद रखना POCSO act non bailable act है, नॉन बेलेबल मतलब, मतलब जब तक कि कोर्ट की कार्रवाई पूरी नहीं हो जाती तब तक जेल से बाहर नहीं आओगे भैया। आ रहा ही नहीं आ रहा समझ में? तो 14 साल की लड़कियों से शादी मत करो, ठीक है। और 14 साल के ऊपर की लड़की है लेकिन 18 से कम है तो भी धर लिए जाओगे, ठीक है। कैसे धरोगे? देखो इधर ध्यान से, अबव 14, अगर 14 साल से बड़ी वाली लड़की से शादी कर लोगे फिर भी पकड़ लेंगे, छोड़ेंगे तुम्हें फिर भी नहीं। ये क्या बोल रहा है? अबव 14, अगर 14 साल से ज्यादा की एज है तो prohibition of child marriage act 2006 से पकड़ लेंगे तुम्हें। समझ में आ रहा है नहीं आ रहा? ये भी क्या है? नॉन बेलेबल एक्ट है। समझ में आ रहा है नहीं आ रहा? तो ये क्या बोल रहा है कि अगर 14 साल से कम तो पॉक्सो एक्ट लगा देंगे, और अगर 14 साल से ऊपर की लड़की है लेकिन 18 से कम है तो prohibition of child marriage act 2006 के तहत तुम्हें उठा दिया जाएगा और तुम्हारे ऐसे जगह पे मारा जाएगा ना, ठीक है। ये हरकतें करते हो तुम चाइल्ड मैरिज वाली, ठीक है, 2023 में। तो 2023 में ये सारी चीज़ें बिल्कुल अलाउड नहीं है। और आसाम सरकार, और जल्दी से मुझे कमेंट करके बताओ कि आसाम का चीफ, चीफ मिनिस्टर कौन है, जल्दी से, जल्दी जल्दी आसाम का चीफ मिनिस्टर फटाफट से मुझे बताओ, ठीक है, जल्दी बताओ आसाम का चीफ मिनिस्टर। हिंदी में देख ले तब तक। 14 साल से कम उम्र की लड़कियों से शादी करने वालों पर यौन अपराधों से बच्चों का संरक्षण अधिनियम 2012 के तहत मुकदमा चलाया जाएगा। 14 से ऊपर बाल विवाह निषेध अधिनियम 2006 के तहत चलाया जाएगा, ठीक है। चलो जगदीश मुखर्जी, अरे इसका आंसर बताओ। हेमंत, हाँ हे, बिल्कुल श्रुति जोदे का आंसर बिल्कुल सही है। और हेमंत बिस्वा शर्मा है ना, हेमंत ऐसे लिखते हो, हेमंत बिस्वा शर्मा है ना, शर्मा नहीं शर्मा, ठीक है। तो हेमंत बिस्वा शर्मा जो है ये चीफ मिनिस्टर है आसाम के, ये भी इंपॉर्टेंट है हमारे लिए और ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। और कौन से कौन से एक्ट लगते हैं वो भी हम लोगों ने देख लिया। यहाँ तक कोई दिक्कत है तो बताओ, और अगर यहाँ, यहाँ तक दिक्कत नहीं है तो जल्दी से जल्दी से मुझे दिखाओ अपना अंगूठा ताकि हम लोग बढ़ सके आगे, ठीक है। हाँ अनुपमा सिंह का बिल्कुल सही आंसर है, माया का बिल्कुल सही आंसर है, है ना। ये विश्वा नहीं है, बिस्वा है, बी, बी आएगा, है ना। ये बी को वी, वी को बी मत करो।
ठीक है, चलो आफिया, पलक, आरशी, खुशी, गौरव, सूर्या, सोनू, उमर, बिल्कुल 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 सबके आ गए, तो सबको समझ में आ गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हमारे पास क्या है, और नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे टेलीविजन स्क्रीन पर कुछ इस तरीके से है, तो जल्दी से मुझे दे दीजिए आंसर। क्वेश्चन मैं पढ़ देता हूं आप लोगों के लिए। Which state UT among the following discovered lithium deposits in India? Lithium deposits जो है वो इंडिया में कहां पाए गए हैं रिसेंटली? रिसेंटली कहां पर पाए गए हैं लिथियम डिपॉजिट्स? और लिथियम बहुत इंपॉर्टेंट मेटल है हम लोगों के लिए, तो ये मेटल जो है किस स्टेट में पाया गया है? तो जल्दी जल्दी से आंसर दे दीजिए। तो मेरे पास बहुत सारे आंसर आ रहे हैं कि सर ए आंसर है, ए आंसर है, ए आंसर है। अरे भैया क्या खा के, बी, यस, रुकैया बानो नहीं मान रही है, रुकैया बानो कह रही है कि सर मैं नहीं मानूंगी। वैशाली मैम का लोटा भी गलत आंसर देने से बाज नहीं आ रहा है, उसने भी बी आंसर दिया है। अच्छा और कौन है भैया? हाँ दादाजी कह रहे हैं कि सर मैंने सबसे पहले आंसर दिया है, कॉन्ग्रेचुलेशंस, क्या दूं तुम्हें? चलो सबके आंसर ए आ रहे हैं, Jammu and Kashmir, Jammu and Kashmir, Jammu and Kashmir, ठीक है बिल्कुल, तो सबका आंसर बिल्कुल राइट है। और इसका आंसर जो है वो है क्या? जम्मू एंड कश्मीर। और जम्मू एंड कश्मीर की राजधानी भी जरा लिख दो, जरा जरा मुझे पता चले कि तुम लोगों को पता है कि जम्मू एंड कश्मीर की राजधानी क्या है। फटाफट से सबके आंसर आज लगातार लगातार सही आ रहे हैं, पता नहीं क्या खा के आए हो तुम लोग आज, या संडे को रेस्ट लेने का फायदा है ये, ठीक है। तो जम्मू एंड कश्मीर इसका आंसर है, और जम्मू एंड कश्मीर में मिला है 5.9 टन्स का क्या हमें लिथियम डिपॉजिट। आइए उसके बारे में देखते हैं कि क्या चीज़ है और लिथियम हमारे लिए क्यों इंपॉर्टेंट है, वो भी देखना बहुत इंपॉर्टेंट है। आइए देखते हैं। देखिए कुछ इस तरीके की न्यूज़ है हमारे पास, और वो न्यूज़ है कि discovery of lithium deposits in Jammu and Kashmir to cut down import needs, import कम करने वाला है ये। तो देखते हैं क्या है। श्रीनगर, श्रीनगर बिल्कुल आंसर आ रहा है ना, श्री नहीं श्री, श्री एस आर आई है ना। चलो बिल्कुल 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 सही है। चलो देखो अब ये बोल रहा है कि 5.9 टन्स, 5.9 टन्स बहुत ज्यादा है हमारे लिए। 5.9 tons of lithium deposits were discovered in Salal Haimana area of Reasi district of Jammu and Kashmir. तो इंपॉर्टेंट क्या है, सलाल हाइमना नाम का एरिया है, कहां पर पड़ता है ये एरिया? रेसी डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। तो क्वेश्चन जब आएगा तो सलाल हैमना कम आएगा, डिस्ट्रिक्ट पूछा जाएगा कि कौन से डिस्ट्रिक्ट में मिला है ये। तो Reasi district of Jammu and Kashmir में हमें मिलता है क्या? Reasi district of Jammu and Kashmir में हमें मिलता है लिथियम डिपॉजिट्स, ठीक है। और 5.9 टन्स का लिथियम डिपॉजिट मिला है जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। It would reduce the needs for import, ठीक है। अब इंपोर्ट देखो हमारे पास लिथियम की डिपॉजिट्स नहीं है, हम लोग बाहर से मंगवाते हैं लिथियम, ठीक है। एक और चीज याद रखो, लिथियम हो गया, लिथियम और कौन सा, आ, निकल, निकल और क्या, कोबाल्ट, कोबाल्ट, ये तीन चीजें हम लोग बाहर से मंगवाते हैं, ठीक है। लिथियम का तो हम लोग अभी पढ़ रहे हैं, निकल और कोबाल्ट हम लोगों ने तब पढ़ के, हम लोगों ने तब पढ़ा था जब मेरी पहली क्लास थी और मैंने तुम लोगों को बताया था कि, अ, जो क्या कहते हैं उसको, रेलवे के जो डब्बे बन रहे हैं, रेलवे के डब्बे, ठीक है, वो रेलवे के डब्बे जो है, बुगिया जो है रेलवे की, वो लिथियम और कोडमा, कोबाल्ट और कैडमियम की बननी स्टार्ट हो गई है, है ना, इसकी बनती थी, है ना। लेकिन हम लोगों ने स्टार्ट कर दिया एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम का बनाना, एल्यूमिनियम का क्यों एल्यूमिनियम का बनाना स्टार्ट कर दिया? ताकि इंपोर्ट कम कर दे, है ना, और इंपोर्ट कम करने की वजह से पैसा बढ़ जाएगा हमारे पास। तो ये क्या बोल रहा है कि लिथियम, निकल, कोबाल्ट, कैडमियम ये बहुत कम मिलता है इंडिया में या ना के बराबर मिलता है, जिसकी वजह से हमें इंपोर्ट करना पड़ता है। लेकिन अब क्योंकि हमारे पास इतना लिथियम मिल गया है, इसका मतलब इंपोर्ट कम हो जाएगा, और इंपोर्ट कम का मतलब क्या, पैसा बचेगा, पैसा, इंडिया क्या करेगा, इकोनॉमिकली ग्रो करेगा, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आगे क्या बोल रहा है, Lithium would reduce the needs for imports of lithium and give a major boost for the manufacture of rechargeable batteries. तो जितने भी बैटरीज हम लोग यूज करते हैं, है ना, चाहे वो मोबाइल फोन की बैटरी हो, चाहे वो लैपटॉप्स की बैटरी हो, चाहे वो किसकी बैटरी हो, चाहे वो, आ, अपने क्या नाम है उसका, बाइक्स की, मोटर कार्स की बैटरी हो, तो उन सब चीज़ में लगती है कौन सी बैटरी, लिथियम वाली बैटरी। और लिथियम इसी वजह से हमें करना, करना पड़ता था इंपोर्ट, लेकिन अब हमारे घर की दाल हो गई है, हम ही यूज करेंगे इसको, ठीक है। तो ये क्या बोल रहा है, it would reduce the needs for imports of lithium and give a major boost for the manufacture of rechargeable batteries for smartphones, laptops, electric cars. इन सब में अब हम लोग यूज करेंगे क्या, इसमें यूज करेंगे हम लोग लिथियम, जो हमारा खुद का लिथियम है, तो बाहर से मंगवाने की जरूरत नहीं है। It was confirmed by the Geological Survey of India. Geological Survey of India ने इसको कंफर्म किया है। और इंपॉर्टेंट चीज, जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का क्या, जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का हेडक्वार्टर कहाँ है, जल्दी से लिखकर मुझे बताओ, तब तक मैं पढ़ता हूँ तुम्हारे लिए हिंदी में। जम्मू और कश्मीर के रियासी जिले के सलाल हैमना क्षेत्र में 5.9 टन लिथियम जमा की खोज की गई। ये लिथियम के आयात की ज़रूरतों को कम कर, करेगा और स्मार्टफोन, लैपटॉप और इलेक्ट्रिक कारों के लिए रिचार्जेबल बैटरी के निर्माण को बढ़ावा देगा। भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण जीएसआई ने इसकी पुष्टि की है, ठीक है। हरेंद्र कुमार सिंह कह रहे हैं सर दिल्ली में है, उमर कह रहा है जेनेवा। अरे Umar, Geological Survey of India है, जेनेवा कहाँ पहुंच गया, नहीं बताओगे? दिल्ली, बेंगलोर, मुंबई। अच्छा, इसका मतलब चलो मैं बता देता हूँ, ठीक है। जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया जो है इसका हेडक्वार्टर है कोलकाता में, कोलकाता, इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट। अगर समझ में आ गया है तो जल्दी से जल्दी मुझे दिखाइए अपना प्यारा प्यारा अंगूठा, और, और सेशन को लाइक करिए, शेयर करिए, Adda247 के CUET चैनल को सब्सक्राइब करिए, और अगर नहीं करोगे तो तुम्हारा नुकसान है, मेरी तो सैलरी टाइम पे आ रही है। चलिए बताइए बताइए, समझ में आ गया सबको? बिल्कुल बिल्कुल सारे के सारे अंगूठे मुझे दिखाई दे रहे हैं। अबे एक्सबॉक्स अभी भी चेन्नई बोल रहा है, कोलकाता लिख दिया मैंने यहाँ पे, ठीक है। चलो चलो चलो, बिल्कुल सही है। बढ़ते हैं थोड़ा सा आगे, देखते हैं हमारे पास क्या नेक्स्ट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास हमारे टेलीविजन स्क्रीन पर कुछ इस तरीके से देखो, which among the following metals is referred to as white gold. White gold किसको बोला जाता है? और ऑप्शन आप लोगों के पास देखिए क्या है, ऑप्शन है, हिंदी में पढ़ दूं क्या? हिंदी में कह रहा है निम्नलिखित में से किस धातु को सफेद सोना कहा जाता है? ऑप्शन है आपके पास लिथियम, प्लेटिनियम, एल्यूमिनियम और कोबाल्ट। जल्दी से आंसर दीजिए, और बहुत सारे आंसर आने स्टार्ट हो गए। आंसर है प्लेटिनियम, आंसर सी। खुशी बोल रही है कि सर एल्यूमिनियम आंसर है, प्लेटिनम, प्लेटिनम, एक ही भी आंसर, लिथियम भी दे रहे हैं लोग। अच्छा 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 sir, like 3 times Ashish Sharma, okay thank you Ashish Sharma, आपने लाइक किया। बाकी जो लोग लाइक नहीं कर रहे हैं उनको, उनको क्या करना चाहिए, डूब के तो मर ही जाना चाहिए, लेकिन उसके साथ साथ चलिए चलिए इधर देखिए, जल्दी जल्दी से बताइए बताइए। बी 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 बी, और बहुत सारे लोगों का आंसर आया है बी, और बी बिल्कुल सही नहीं है क्योंकि इसका आंसर है लिथियम। ठीक है भैया, क्वेश्चन पढ़ो, क्वेश्चन देखो क्या है, क्वेश्चन देखो क्या है, which among the following metals, क्या पूछ रहा है, मेटल्स, धातु पूछ रहा है भैया, धातु मेटल, ठीक है। प्लेटिनम मेटल थोड़ी है, एलॉय है ये तो। अरे भैया प्लेटिनम क्या है, एलॉय है, एलॉय, ठीक है। तो प्लेटिनम जो है ये एलॉय है, ये हो ही नहीं सकता। एल्यूमिनियम और कोबाल्ट वैसे ही व्हाइट नहीं दिखते, तो आंसर एक ही है हमारे पास, क्या, लिथियम। लिथियम को बोलते हैं हम लोग व्हाइट गोल्ड। अरे आ रहा ही नहीं आ रहा समझ, है ना, वो ज्वेलरी की एड देखकर तुम इसको बोलने लग गए हो प्लेटिनम को, ठीक है, लेकिन ये मेटल नहीं है, समझ में आ रहा ही नहीं आ रहा, ठीक है। चलो अब देखते थोड़ा सा इसके बारे में इंफॉर्मेशन, क्या क्या इंफॉर्मेशन है। तो सबसे पहले चीज कह रहा है कि it is first of alkalis, lithium के बारे में इंफॉर्मेशन दे रहा है, it is first of alkalis in periodic table, है ना। पीरियोडिक टेबल देखिए सब लोगों ने, हाइड्रोजन, हीलियम, लिथियम। तो हाइड्रोजन तो क्या है हमें पता है, है ना, ना मेटल है, नॉन, नॉन मेटल है, है ना, या दोनों की प्रॉपर्टी शेयर करता है। उसी की तरह हीलियम जो है उस साइड चला जाता है नोबल गैसेज की तरफ। तो सबसे पहला अल्कली मेटल कौन सा है, सबसे पहला अल्कली मेटल यही तो है लिथियम पीरियोडिक टेबल में। नॉन फेरस मेटल है, आयरन से कोई लेना देना नहीं है। नेक्स्ट चीज, it is highest sorry it is lightest solid metal, सबसे लाइट सॉलिड मेटल है ये। नेक्स्ट चीज क्या बोल रहा है, it has lowest density of all the metals, important है ना। सारे के सारे जितने भी मेटल्स है उन सब में सबसे लोएस्ट डेंसिटी किसकी है, सबसे लोएस्ट डेंसिटी इसी की है, लिथियम की, 50%। अब देखो यहां से इंपॉर्टेंट चीज स्टार्ट हो जाएगी, ये सब कुछ बेसिक है लिथियम के बारे में, यहां से इंपॉर्टेंट है। क्या इंपॉर्टेंट देखो, 50% of global lithium resources are located in Bolivia.
Chile and Argentina. और ये तीनों की तीनों साउथ अमेरिका में। कहा है तीनों की तीनों? साउथ अमेरिका में। तो साउथ अमेरिका की तीन कंट्रीज है जहां पर दुनिया का 50% लिथियम रिसोर्सेज मिलता है। और वो कौन सी कौन सी कंट्रीज है? बोलीविया। इन तीनों में भी बोलीविया में सबसे ज्यादा लिथियम मिलता है, उसके बाद चिले में और उसके बाद अर्जेंटीना में मिलता है हमें सबसे ज्यादा क्या? Lithium, which forms lithium triangle. अब देखो ये ये तीनों की तीनों कंट्रीज क्या बनाती है? लिथियम ट्रायंगल बनाती है, लिथियम ट्रायंगल, क्योंकि तीनों के तीनों कहां पर है? साउथ अमेरिका में, ठीक है। तो ये लगा लो बोलीविया है, ये लगा लो क्या है? चिले है, और ये लगा लो अर्जेंटीना है, ठीक है। तो ये क्या बना रही है? लिथियम ट्रायंगल बना रही है दुनिया का, ठीक है। 50% लिथियम के रिसोर्सेज है इनके पास, ठीक है। लेकिन सबसे ज्यादा प्रोडक्शन किसका है? सबसे ज्यादा प्रोडक्शन है ऑस्ट्रेलिया का। तो ये क्या हो रहा है? Australia is a global leader in lithium production. तो क्वेश्चन दो तरीके से आते हैं कि सबसे ज्यादा लिथियम प्रोड्यूस कौन करता है। तो अगर क्वेश्चन आ जाए कि सबसे ज्यादा लिथियम प्रोड्यूस करता है तो आंसर आएगा ऑस्ट्रेलिया, और अगर पूछा जाए कि सबसे ज्यादा लिथियम पूरी दुनिया में मिलता कहाँ है तो आंसर आएगा बोलीविया। कोई दिक्कत? हिंदी में भी देख लो फटाफट फटाफट से। यह आवर्त सारणी में क्षारों में प्रथम है। यह एक अलोह धातु है, है ना। ये सबसे हल्की ठोस धातु है। इसका घनत्व सभी धातुओं में सबसे कम होता है। वैश्विक लिथियम संसाधनों का 50% बोलिविया अधिकतम चिली और अर्जेंटीनी अर्जेंटीना में स्थित है और दक्षिण अमेरिका में लिथियम त्रिभुज बनाता है, ट्रायंगल। ऑस्ट्रेलिया लिथियम उत्पादन में वैश्विक नेता है, है ना। मतलब सबसे ज्यादा लिथियम जो है वो कहाँ मिलता है हमें? सबसे ज्यादा मिलता है हमें आ, सबसे ज्यादा प्रोडक्शन ऑस्ट्रेलिया में और सबसे ज्यादा मिलता है बोलीविया में। अगर समझ में आ गया है तो जल्दी जल्दी से मुझे दिखाओ अपना अंगूठा ताकि हम लोग बढ़ सके आगे। कोई दिक्कत है किसी को तो जल्दी जल्दी से बताओ और देखते हैं हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ इस तरीके से है हमारे पास। बहुत सारे लोगों के बहुत सारे अंगूठे आ गए हैं और लाइक्स जो है वो 79 तक ही है। क्या लाइक्स ये 100 तक हो सकते हैं? क्या आप लोग ऐसा कर सकते हो मेरे लिए कि सौ सौ लाइक्स दे दिए? देखते हैं। चलो हनी परिहार का भी आ गया है, Rukaiya Bano, Nikhil Vishwakarma, very good. Next देखिए कुछ इस तरीके की न्यूज है हमारे पास। Suitability of a candidate cleared by collegium can't be subject to judicial review. अब ये समझने से पहले मुझे बताओ कि जुडिशियल रिव्यू क्या होता है। चलो मैं बता देता हूँ जुडिशियल रिव्यू क्या होता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल कोई लॉ बनता है, ठीक है, और मान लो जैसे फॉर एग्जांपल फार्मर लॉ बन गया था अभी, है ना, फार्म्स लॉ आए थे हमारे पास, फार्म्स बिल तीन, या सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट आया था, ठीक है। तो बहुत सारे लोगों ने क्या कर दिया, बहुत सारे लोगों ने पिटीशन या अर्जी डाल दी सुप्रीम कोर्ट में कि भैया इस लॉ को चेक करो, हमें लग रहा है कि ये जो लॉ बन रहे हैं वो क्या है, वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, मतलब कि संविधान का वायलेशन कर रहे हैं, कॉन्स्टिट्यूशन का वायलेशन कर रहे हैं, हमारी जो आइन है उसका क्या कर रहे हैं, वायलेशन कर रहे हैं, ठीक है। तो जुडिशियल रिव्यू में होता क्या है, जुडिशियल रिव्यू में लॉज को चेक करा जाता है, समझ में आ रहा नहीं आ रहा? या कोई भी डिसीजन को, किसी भी इंस्टीट्यूट के डिसीजन को चेक करा जाता है। तो सुप्रीम कोर्ट क्या कह रहा है? सुप्रीम कोर्ट कह रहा है कि सुप्रीम कोर्ट की जो कलीजियम होती है, कलीजियम मतलब टीम, जिसमें कौन होता है, जिसमें सीनियर जजेस ऑफ सुप्रीम कोर्ट और चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होता है, और वो डिसीजन लेते हैं कि कौन बंदा हाई कोर्ट का जज बनेगा, कौन बंदा सुप्रीम कोर्ट का जज बनेगा। तो हम लोगों ने अभी थोड़े दिन पहले विक्टोरिया गोरी वाली न्यूज़ पढ़ी थी कि विक्टोरिया गोरी को, विक्टोरिया गोरी के बारे, गोरी के बारे में पिटीशन दर्ज हो गई थी कि भाई ये हेट स्पीच देती है और अगर ऐसी बंदी क्या बन जाती है, जज बन जाती है तो प्रॉब्लम हो जाएगी, वो माइनॉरिटीज़ को, माइनॉरिटीज़ के खिलाफ ही क्या कर देगी, हमेशा डिसीजन दे देगी। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा? सुप्रीम कोर्ट ने कहा इसके पास भी क्या जुडिशियल रिव्यू के लिए बहुत सारे पिटिशंस आए, है ना। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा? सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जो डिसीजन हमने लिया ना उसके ऊपर जुडिशियल रिव्यू नहीं होगा। समझ में आ रहा है नहीं आ रहा? क्योंकि हम लोग जो डिसीजन लेते हैं हम लोग तो चेक करके ही लेते हैं, ठीक है। तो ये जो कलीजियम है, कलेजियम का डिसीजन जुडिशियल रिव्यू के अंडर में आता ही नहीं है, ऐसा बोला है सुप्रीम कोर्ट में। तो जल्दी से देखते हैं क्या न्यूज़ है हमारे पास। ये बोल रहा था Supreme Court stated that the suitability of a candidate cleared by collegium for appointment as a जज can not be subject to judicial review. एक बार सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि भाई इस बंदे को हम लोग अपॉइंट कर रहे हैं एज अ जज, तो इस बात पे दोबारा से बहस नहीं होगी। कलेजियम जो भी डिसीजन लेता है बहुत ज्यादा सोच समझ कर लेता है। दूसरी चीज, judicial review is a type of court proceeding. तो ये कह रहा है जुडिशियल रिव्यू क्या है? कह रहा है जुडिशियल रिव्यू जो है वो कोर्ट प्रोसीडिंग की तरह चलता है, in which a judge reviews the lawfulness of a decision or action made by a public body. अब कोई भी पब्लिक बॉडी हो, चाहे वो पार्लियामेंट हो, चाहे वो <coughs> खुद सुप्रीम कोर्ट हो, चाहे वो कौन हो, चाहे वो हाई कोर्ट हो, चाहे वो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट हो, चाहे वो नीति आयोग हो, तो कोई भी इंस्टीट्यूशन अगर उसके, उसका जो डिसीजन है अगर सही लगता है या नहीं लगता है तो उसका लॉफुलनेस चेक करता है कि क्या कानून के अकॉर्डिंग वो सही है या कानून के अकॉर्डिंग वो सही नहीं है। तो जुडिशियल रिव्यू करता है कौन? कोर्ट, जज बैठेगा, रिव्यू करेगा और फिर बताएगा कि भाई ये चीज़ बिल्कुल सही है या ये चीज़ सही नहीं है। तो ये क्या बोल रहा है, judicial review is a type of court proceeding, court proceeding की तरह चलता है, ठीक है, जिसमें जज क्या करता है, रिव्यू करता है, उस चीज़ को चेक करता है और बताता है कि वो चीज़ लॉफुल है या लॉफुल नहीं है। किसी भी पब्लिक बॉडी के डिसीजन को ये चेक कर सकता है। और जुडिशियल रिव्यू के बारे में लिखा कहा गया है? जुडिशियल रिव्यू के बारे में लिखा गया है आर्टिकल तेरह में। और अगर आपको और डिटेल में जानना है तो मैं बता देता हूं आपको, आर्टिकल तेरह सब सेक्शन टू में, आर्टिकल तेरह सब सेक्शन टू में लिखा गया है कि कोई भी ऐसा लॉ नहीं बनेगा जो कि कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ हो। समझ में आ रहा है नहीं आ रहा? तो बोल रहा है article thirteen expressly provides for doctrine of judicial review, है ना। तो सिद्धांत कहां पर मिलता है हमें जुडिशियल रिव्यू का? तो जुडिशियल रिव्यू का सिद्धांत हमें मिलता है आर्टिकल थर्टीन में। लेकिन इंपॉर्टेंट चीज यहां पर एक और है कि Supreme Court, Supreme Court judicial review कर सकता है, ऐसा कहां लिखा है? तो सुप्रीम कोर्ट जुडिशियल रिव्यू कर सकता है ऐसा लिखा है article number 137 of the Indian constitution.
आर्टिकल नंबर 137 ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा है कि कौन सुप्रीम कोर्ट जो है वो जुडिशियल रिव्यू कर सकता है। कोई दिक्कत है किसी को तो बताओ, और अगर नहीं है तो मुझे दिखाओ फटाफट से अंगूठा, ताकि हम लोग करें हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। और हिंदी में जो लोग पढ़ना चाहते हैं उसका स्क्रीनशॉट ले ले और हम लोग बढ़ते हैं फिर आगे। आर्टिकल 137, हाँ आर्टिकल 137 में लिखा गया है कि सुप्रीम कोर्ट रिव्यू करेगा, और आर्टिकल 13 बता रहा है कि जुडिशियल रिव्यू कर सकते हैं। समझ में आ रहा है नहीं आ रहा? ठीक है ठीक है ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए क्या है हमारे पास। नेक्स्ट है हमारे पास इंपॉर्टेंट न्यूज एक और, तरकश, तरकश एक जॉइंट एक्सरसाइज हो रही है between India and which country. तो इंडिया और इंडिया के साथ कल एमसीक्यू सेशन नहीं हुआ था क्या? हाँ कल नहीं हुआ था, एक साथ कर लेंगे अपन संडे को, ठीक है रिया, एक साथ कर लेंगे संडे को। ये देखो तरकश is joint exercise between India and which country. Option देखो क्या है तुम्हारे पास, उसके पहले हिंदी में पढ़ लेते हैं। तरकश भारत और किस देश के बीच एक संयुक्त अभ्यास है? तो किस किस देश के बीच में संयुक्त अभ्यास हो रहा है? एक है हमारे पास तरकश और दूसरा को तरकश वाला, और किस किस के बीच में? इंडिया और किस कंट्री के बीच में हो रहा है? तो ऑप्शन है रशिया, यूक्रेन, मंगोलिया या यूएसए। तो जल्दी जल्दी से आंसर दीजिए। बहुत सारे लोगों का आंसर आ रहा है कि सर सी आंसर है, सी आंसर है, बिल्कुल बिल्कुल सी, बिल्कुल सी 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 सी। और सब लोग कह रहे हैं कि सर आंसर इसका बिल्कुल सी ही होना चाहिए। अब ध्यान से सुनो भैया, जिस जिसने सी आंसर दिया है ना, ठीक है, अपने पा, तुम्हारे पापा ने जितनी जितनी फीस भरी है ना सबकी उल्टा कर दो फटाफट, है ना, क्योंकि इसका आंसर सी तो बिल्कुल नहीं है, ये तो मेरा दिल कर रहा था इसलिए मैंने ऑप्शन में डाल दिया। यूक्रेन तो वॉर स्ट्राइकर है, रशिया बिल्कुल नहीं है। आंसर है इसका यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, ठीक है। तो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका वो, वो कंट्री है जिसके साथ तरकश एक्सरसाइज हो रही है, तरकश एक्सरसाइज। और इंपॉर्टेंट न्यूज मैं आपको तरकश एक्सरसाइज के बारे में एक बता देता हूं कि तरकश एक्सरसाइज पहली बार बायोलॉजिकल, बायोलॉजिकल, केमिकल और रेडियो एक्टिव एक्सरसाइज कर रहा है, रेडियो एक्टिव एक्सरसाइज कर रहा है। मतलब क्या? मतलब कि अगर बायोलॉजिकल वॉर हो जाए, बायोलॉजिकल वॉर मतलब जैसे कोरोना आया था, है ना, बोला जाता है कि भाई कोरोना क्या था, एक बायोलॉजिकल वॉर थी, ठीक है, जो चाइना ने स्टार्ट करी जिससे बहुत सारे लोग मर गए, ठीक है। केमिकल वॉर है ना, केमिकल रिएक्शन से जो वॉर हो जाए, या रेडियो एक्टिव मेटल से, रेडियो एक्टिव एलिमेंट से जो वॉर हो जाए, उसको क्या बोलेंगे हम लोग, रेडियो एक्टिव। तो इन तीनों चीजों के ऊपर, इन तीनों, तीनों चीजों के ऊपर बहुत ज्यादा ध्यान दे रही है अब कि आगे आगे अगर ऐसी चीजें हो गई, प्लस इसमें न्यूक्लियर भी ऐड कर देना, न्यूक्लियर चीजें भी, तो अगर कभी न्यूक्लियर वॉर हो जाती है, रेडियो एक्टिव वॉर हो जाती है, बायोलॉजिकल केमिकल वॉर हो जाती है, तो हम लोग कैसे उसका सामना करेंगे, तो उसके लिए ये हो रही है, ये वाली एक्सरसाइज हो रही है। और इस एक्सरसाइज का पेपर में पूछा जाना बहुत ज़्यादा हाई लेवल है, 99% पूछा जा सकता है। तो तरकश एक्सरसाइज हो रही है किस किस के बीच में? तरकश एक्सरसाइज हो रही है इंडिया और यूएसए के बीच में। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। देखते हैं अगला क्या है हमारे पास।
अरे अरे अच्छा कुछ नहीं है हमारे पास अगला। तो इसका मतलब हमारे पास सारी के सारी न्यूज़ आज की हो गई है कंप्लीट। तो अगर आप लोगों को समझ में आ गया है तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। एक बार हम लोग क्या करते हैं, रिवीजन कर लेते हैं। ये वाली न्यूज़ तरकश वाली समझ में आ गई है तो एक बार मुझे अंगूठा दिखा दो अपना जल्दी जल्दी से, और जिस जिसने लाइक नहीं किया है वो फटाफट से लाइक कर दीजिए। तरकश एक्सरसाइज हम लोगों ने देखा किस किस के बीच में हो रही है, इंडिया और यूएसए के बीच में हो रही है। पीछे फिर हम लोगों ने देखा सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने कहा कि कलेजियम जो डिसीजन लेगा, कलेजियम जो भी डिसीजन लेगा वो सारे के सारे डिसीजंस जो है वो क्या होंगे, वो सारे के सारे डिसीजंस जुडिशियल रिव्यू के अंडर में नहीं आते, उसका सब्जेक्ट बन ही नहीं सकता। आर्टिकल तेरह ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन हमें बताता है जुडिशियल रिव्यू के बारे में, और आर्टिकल 137 कहता है कि सुप्रीम कोर्ट के पास पावर है जुडिशियल रिव्यू करने की। फिर हम लोगों ने देखा था और क्या, हम लोगों ने देखा था लिथियम के बारे में बहुत सारी चीज़ कि लिथियम जो है फर्स्ट ऑफ अल्कलीज है, है ना, नॉन फेरस मेटल है, लाइटेस्ट सॉलिड मेटल है, सबसे लोएस्ट डेंसिटी है, पचास परसेंट बोलीविया, चिले और अर्जेंटीना में मिलता है, लिथियम ट्रायंगल बनाता है साउथ अमेरिका में, और ऑस्ट्रेलिया सबसे बड़ा इसका प्रोड्यूसर है। फिर हम लोगों ने और क्या किया था, हम लोगों ने देखा था और हाँ व्हाइट गोल्ड किसे कहते हैं, तो व्हाइट गोल्ड कहते हैं लिथियम को, ये भी हम लोगों ने देख लिया था। नेक्स्ट चीज डिस्कवरी ऑफ लिथियम है ना, जम्मू एंड कश्मीर में रईसी जिले में, रईसी जिले में मिला था, कहाँ पर, सलल हैमाना एरिया में हमें मिला था क्या, 5.9 टन्स ऑफ लिथियम, और अब इंपोर्ट जो है वो कम हो जाएगा। और जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने ये बताया, जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का जो क्या है हेडक्वार्टर है वो हम लोगों ने देखा कहाँ पर है, जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का हेडक्वार्टर है कोलकाता में। फिर हम लोगों ने और क्या चीज़ देखी थी, हम लोगों ने देखा था कि कौन सी state UT among the following discovered lithium deposits, तो ये तो वही था, ठीक है। अच्छा ये आसाम था, है ना। ऐसा कौन सा स्टेट है, ऐसा कौन सा स्टेट है जिसने बहुत ज़्यादा बाल विवाह के अगेंस्ट में एक्शन लिया है और ढाई हज़ार लोगों को उठा के जेल में डाल दिया, तो आसाम है। और पॉक्सो एक्ट और कौन सा prohibition of child marriage act 2006, ये दोनों के दोनों उसके ऊपर क्या लगेंगे, कानून लगेंगे, लॉज लगेंगे, ठीक है। इनके बारे में हम लोगों ने देख लिया था, बोटे जी के बारे में, रोका बोटे जी के बारे में कि ये जो है इक्वेटोरियल गिना की क्या बनी है, प्राइम मिनिस्टर बनी है, फर्स्ट फीमेल प्राइम मिनिस्टर बनी है। इन इससे पहले ये, ये क्या थी, इससे पहले ये एजुकेशन मिनिस्टर थी, ये भी हम लोगों ने देख लिया था। और हम लोगों ने क्या देखा, हम लोगों ने देखा वर्ल्ड कैंसर डे के बारे में कि वर्ल्ड कैंसर डे हर साल चार फरवरी को मनाया जाता है, और केयर गैप बंद करे या क्लोज द केयर गैप, ये इसका इस टाइम पीरियड में थीम है। और इसको मनाता कौन है, ये इनिशिएटिव स्टार्ट कब हुआ था, 1933 में स्टार्ट हुआ था जेनेवा में। और किसने स्टार्ट किया था, इस, इसको स्टार्ट किया था union for international cancer control ने, ठीक है। और इसका सपोर्ट करता है यूनाइटेड नेशंस और world health organisation. Second leading cause to death है ये, सत्तर परसेंट लोग कैंसर से मर जाते हैं, और खासकर low to middle income countries मतलब पुअर और डेवलपिंग कंट्रीज में लोगों की डेथ इस वजह से हो जाती है। और सारी की सारी चीज़ें देख ली। और मेरे ख्याल में कुछ बचा है क्या, हाँ ये वाला चीज़ हम लोगों ने देख लिया था कि किस किस को कहाँ कहाँ का जज बना दिया, गवर्नर बना दिया गया था। तो जस्टिस अब्दुल नज़ीर को गवर्नर बनाया है आंध्र प्रदेश का, गुलाब चंद कटारिया को बना दिया गया है कहाँ का, आसाम का, और लेफ्टिनेंट जनरल कैवल्य त्रिविक्रम परनायक इनको बना दिया गया है अरुणाचल प्रदेश का, लक्ष्मण प्रसाद आचार्य को बना दिया गया है सिक्किम का, सीपी राधाकृष्णन को बना दिया गया है झारखंड का, और शिव प्रताप शुक्ला को बना दिया गया है हिमाचल प्रदेश का। तो आई होप कि सारे के सारे न्यूज़ आप लोगों के समझ में आ गई होगी। अगर कोई चीज़ समझ में नहीं आई है तो आप लोग मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। तब तक के लिए इस सेशन को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, अपने दोस्तों को दिखाइए, ठीक है, अच्छे से पढ़ाई करिए और अपनी मनचाही यूनिवर्सिटी पाइए। तब तक के लिए मोइन पठान आपको कहता है जय हिंद। चलो।